Good morning, All India Radio और आस सवा के अनलेसिस में आप सवो का स्वागत है अगर All India Radio के अंदर नियूज की बात करें तो USA ने एक अटैक किया है डिस्कस करेंगे बहुत ही important article है Next वो दो दाबी पिक्चर के अंदर भी बात की गई है और next देश paralysis marker के अंदर जो बात की गई है भारत नेपाल सेमा बिवात के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके बाद इंडिफ्थ के अंदर जो बात की गई है Australia में emergency climate आया है उसके बारे में बात करेंगे तो चलिए discussion स्टार्ट करते हैं और विशे इसका अंदर देखी रहे हो गगन यान अंत्रिक्स के बारे में ये गगन यान के लिए सेलेक्ट हो गए है बंदे और ये फिर से नियोज में है बस थोड़ी सी बाते हैं हम रिकॉल करेंगे पहला भारतिये मानव युक्त मतलब अंत्रिक्स कारिकरम होगा लो असपास हमें अपने धर्ती से ये उपर वाला 400 किलोमेटर के असपास अर्विट होता है यहां पर हम प्रेक्षेपन करते हैं मतलब चौथा देश हम बन जाएंगे अगर ऐसा करेंगे तो तीन लोगों के को ले जाने के हिसाब सी है डिजाइन किया गया है संसकरंग डार्कि भी गिरा उसके अंदर आजमी सुरक्षित होगा यहां पर साथ दिनों के लिए 400 किलोमेटर की उचाई पर प्रिथवी की परक्रमा करेगा अंत्रिक्ष यान में लिक्विट प्रोपेलेंट युप दो इंजन मौजूद होगा मिसन पर करीफ 10,000 क्रुरू रूपे की लागत यह सब तो इंपोटेंट नहीं है टेली मैटरी ट्रैकिंग कमांड सेंटर के यान की 24 घंटे निगरानी होगी अंत्रिक्ष तक पहुचने और धर्ती पर वापस लाने से जुरे सारे तकनिकी का इस्तमाल होगा और रशिया में रशिया का रोश को मोस्त जो है सो हमारे अंत् सबसे पहले रूस ने ऐसा कारणामा किया था उसके बाद युएसे आया था और इस तरह से घटनाय बरती गई और कुछ इंपोटेंट नहीं है नेक्स न्यूस अस्टेलिया फायर सेंड क्लाइमेट चैंज अस्टेलिया इमर्जनसी घोसित किया गया और हम बार बार यह ची सब्सक्र ओंड करते हों हुआ सरी भल सबकर्पक्राइब कि विरुमी और रहे सारी बात था कि झाहया है और देख सकते हो और याप अच्छी तरह से जांते हो वन लेवल तरह जाए होगी प्रया फेतेडुद्ध सिस्ट्वावरे फिस यही सारी बाते हैं बस repeat हो रही है इसके अंदर और कुछ खास मुझे नहीं दिखता है इसके अंदर यहां पर उत्राखंड वेगर लॉस हो रहा है इंडोनेशिया में forest fires बहुत जैदे बढ़ रहा है यह सब कुछ खास इंपोर्टेंट नहीं है global warming बढ़ेगा common है चलते हैं next art पर next art kill नेपाल काला पानी बॉरडर के बारे में है यहां पर सगोली की संधी अगर और 1813-23 तक Lord Hastings था और इसी के समय में सभोली की संदी हुई थी नेपाल के साथ और ये अक्चॉल में जब से भारत ने जम्मू कसमीर को एक किया है भारत में मिलाया है पूरी तरह से तो भारत ने एक अलग सा नक्ष्टा जारी किया है तो यहाँ पर थोड़ा सा वो SL में उतना बड़ा भी वाद है नहीं यह काला पानी वाला क्योंकि नेपाल भी दिखाता है अपने नक्से में और भारत भी दिखाता है जब कि यह साइन अल्रेडी अब यहाँ पर चाइना काड का गेम होता है अब देखो जैसे कि यहाँ पर मोतिहारी से हमने नेपाल तक पाइपलाइन बना है बनाने के बना रहे हैं यहाँ पर बॉर्डर पर ट्रेड होता रहता है 98% ट्रेड जो है इसली होता है एक और टर्म बताओं अगर इस तरह का कुछ नेपाल का नकसा है तो नेपाल ने अपनी कॉंस्टिचूशन में जो अभी कॉंस्टिचूशन टूशन टूशन ने बनाया है बहुत पुरानी न्यूज है दो तीन साल हो गए और आप जो पटने जो कंटिन्यू रन में होंगे उनको पता होगा कि इस इलाके में मद हिसी रहते हैं इस इलाके में और नेपाल ने अपने कॉंस्टिचूशन को इस तरह से बाटा है इस तरह से दुजारी सी बात है इसके राइट सलग हो जाएंगे इसके राइट सलग हो के थोड़ी दिक्कत है और वैसे भी चाइना ने नेपाल आरोप लगाता है भारत पर कि भारत चाइना का मतलब बिग ब्रदर का रवया अपनाता है तो यही सारी बाते हैं तो मतलब वहां पर क्या है कि यह सब डॉमेस्टिक लिडर्शिप के वज़े से भी इस तरह का चाइन किल प्रें नेक्स्ट आर्ट किल की जो बात की जा रही है वह यू एसे के बारे में बात की जा रही है मेजर मेजरश जनरल कासिम सुलیमानी को मार गिराया थै अब देखुअ यह जो कासिम सुलिमानी को chyba है अगर जी से आक्टर के बारे Piece अगर मैं कहूं तो एक इस सकते हो कॉर्प्स इसको कह सकते हो मतलब इरान का था जैसे यमन में होती रहता है तो इरान का समर्थन प्राप्त है हमास में वेस्ट बैंक रहता है मतलब हमास इडाक दिखेगा और इडाक में जो है एडाक में USA का नेवल बेस है अब में नेवल नहीं मतलब बेस है ऊपया रहे इस जगह पर इस बंदे ने किसने जन्रल कास् around ने हमला किया था तो यहाँ पर इडाक में USA ने इसको मार किराया अब यहाँ पर हुआ क्या है कि जैसे अलकाइदा था या फिर और भी बहुत सारे संगेटन थे इन लोगों का या तो समापती पर था सब कुछ मतलब लाश्ट में जब बसता था तब यह से ने अटेक किया और तम मारा लेकिन यहां पर क्या हुआ उससे यह तो अभी एक्टिव था यह अपन होती यमन में है तो अगर इसका समर्थन प्राप्त है कासीम का समर्थन प्राप्त है तो यमन भी तो इरान की सहाहिता करेगा हमाच भी वेस्ट बेंक भी तो इरान की सहाहिता करेगा तो यह एक्टर आप कह सकते हो यहां पर तो यूएसे ने इस बात को एक्सेप्ट भी कर किया है हमने इनको किल किया है अखी रह सकते हैं इसलिए क्योंकि वहां पर वोटिंग मतलब कहने का मतलब एलेक्शन का दौर चल रहा है अब दूसरा अगर देखे तो भारत का क्या आशर होगा इसके ओपर तो यूएसे और इरान दोनों के साथ डिलेशन मेंटेन करना भारत क सब्चानक से बढ़ गए स्टेट राफ हॉर्मूज में अनेस्टेबलिटी आ सकती है कर यहां पर करेंट डेफिसिट हमारा बढ़ सकता है असी लाग के आसपास लोग हमारे भारतिये मोल के यह गल्फ कंट्री में है मतलब वेस्ट इंडिया वेस्ट एस्या में आप कह सकते तो यह हमें पसंद थोड़ी ना आएगा तो यह देखने वाली बात होगी आर्टिकल भी आएगा तो जैसे जैसे रिटालियेट होगा उस तरह से बात करेंगे तो एक और बात एक और डिसकुशन एक और न्यूस एक और न्यूस रेडियो के अंदर सामेखी के अंदर आया ह लिए तो यह एक नाइटी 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 वाड़ी बड़ी आपको पता है तो यह बात बताने थी तो आज के डिसकुशन में इतना ही था थैंक्यू थैंक्यू